Hello, welcome back. अक्सर हम जो ब्रेड लेके आते हैं मार्केट से, वो इस तरह से थोड़ा बच जाता है, जो कि फिर पड़ा रहता है, यूज़ में नहीं आता है। तो दो तीन दिन यूज़ में के बाद इसका जो यूज़ बाय डेट लिखी होती है तो उसके बाद फिर यूज़ करना अच्छा नहीं होता है। तो फिर मैं क्या करती हूँ इस ब्रेड का यूज़ तो मैं वही आपको अब बताने वाली हूँ। तो जिस तरह से मैंने दो पैकेट मेरे पास ये पड़े थे तो इतना इतना बचा हुआ था, ये तीन दिन से ऐसे ही पड़े थे। तो मैंने ये इतने स्लाइसेस निकाल के इनके पैकेट से तो मैं इनको पहले तोड़ लूँगी छोटे छोटे टुकड़ों में। तो क्या होता है कि इस तरह से जो ब्रेड पीस बच जाते हैं, अभी मैं उसका यूज़ आपको बताऊँगी कि आप इसको फेंके नहीं, उसका यूज़ भी आप अच्छे से कर सकते हैं और महीनों तक कर सकते हैं और ये इस तरह से ख़राब नहीं होगा। इस तरह पहले इसके टुकड़ों को, इसके जो पीस हैं, स्लाइसेस हैं, उनको इस तरह से टुकड़े कर लें उनके, बारीक से थोड़े से बारीक कर लें, जो मिक्सी में जिनको हम चला सकें अच्छे से, उस तरह से कर लें। तो मैं कभी भी ब्रेड नहीं फेंकती हूँ, जब भी इस तरह बच जाता है तो मैं उसको फ्रिज में रख देती हूँ, एक द या एक दो इस तरह जैसे आपने देखा दो पैकेट थे, एक पहले लिया था मैंने, एक बाद में लिया था, उन दोनों में से ऐसे बच गई थी तो मैंने इसको फ्रिज में रख दिया था। तो उसके बाद फिर जब मेरा टाइम मुझे मिला तो फिर मैंने इनको आज निकाला, तो इनको इस तरह पीसेस करके इनको मिक्सी में मैं चला लिया, मैंने इसका पाउडर बना लिया इस तरह से, तो बारीक कर लिए, ऐसा भी नहीं बिल्कुल पाउडर बनाया, बस थोड़ा बारीक कर लिया जैसे इस तरह से, जैसे मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह की है। देखिए आप, दिखता तो ये पाउडर फॉर्म में ही है, लेकिन पाउडर बारीक होता है, उससे ये थोड़ा से थोड़ा ये सही है। इस तरह से देखिए मैंने ये इस तरह बना लिया है। बाकी भी मैं इसी तरह ही पूरा जितना भी है वो बना बना लूँगी, फिर मैं आपको इसका आगे का प्रोसेस बताऊँगी। घर में यूज़ होने वाली कोई भी चीज़ मैं कभी भी जो एक्स्ट्रा बच जाती है, खाना बच जाता है, मैं कभी नहीं फेंकती हूँ। इसी तरह करके मैं आपको videos बना के उसमें को थोड़ा थोड़ा बताऊंगी कि किस चीज़ जो वेस्ट होती है, कौन सी चीज़ का क्या यूज़ आप कर सकते हैं। और आज मैंने ये ब्रेड का यूज़ आपको बताया है। तो इस तरह से जैसा मैं आपको दिखा रही हूँ, इस तरह थोड़ा और नज़दीक करके दिखा देती हूँ। इस तरह से मैंने ये कर लिया है। अब मैंने गैस चला के एक पैन रख दिया है, गर्म हो गया है वो। तो मैंने इसमें ये जो चूरा इसका किया है वो ब्रेड का वो डाल दिया है इसमें। अब मैं इसको चलाती रहूँगी इस तरह से। कभी भी इसको ऐसा गैस चला के ना, गैस ऑन करने के बाद ना इसको इस तरह छोड़ना नहीं है गर्म होने के लिए, नहीं तो फिर ये जल जाएगा। इसको जितना टाइम आप इसको गैस पे रखोगे उतना टाइम इसको इस तरह से चलाते रहना है। कुछ पाँच से सात मिनट लगे मुझे, वो भी इसलिए क्योंकि मेरा जो ब्रेड स्लाइसेस थे वो ज़्यादा थे, तो ब्रेड स्लाइसेस के अकॉर्डिंग उतना ही टाइम कम लगता है। तो इस तरह से मैं इसको लगातार, देखिए आप जैसे देख रहे हैं मैं चला रही हूँ इसको। तो देखिए इसका थोड़ा थोड़ा कलर चेंज हो गया है। अगर आप गर्म ज़्यादा फास्ट फ्लेम पे अगर आप करोगे तो ये ये क्रिस्पी नहीं होगा, लेकिन जल जाएगा। इसीलिए आपको मैं बताना चाहती हूँ कि इसको मीडियम या लो गैस पे ही इसको भूनें। तो जैसा कि आपने देखा मैंने इसमें कुछ डाला नहीं है, जस्ट पैन गरम किया और उसमें ये चूरा डाल दिया। देखिए इसका कलर इस तरह से चेंज हो गया है और ये क्रिस्पी हो गया है। अब मैं इसको ठंडा कर लूँगी। ठंडा करने के लिए देखिए ये मैं दिखाती हूँ आपको, एक, एक हाथ को टच कर रही हूँ तो इतना क्रिस्पी हो गया है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से तो अब मैं इसको एक अलग, या तो इसमें ठंडा अगर गैस बंद कर दिया है मैंने, या तो आप इसमें भी इसको ठंडा होने के लिए रख सकते हैं, लेकिन आपको थोड़ा टाइम चलाना पड़ेगा जब तक ये पैन ठंडा नहीं हो जाता। या फिर दूसरा ये है कि आप प्लेट में निकाल सकते हैं, और मैं इसको प्लेट में निकाल के रख दूँगी। ये मैंने निकाल दिया है प्लेट में इसको। तो इसको जब ये ठंडा हो जाएगा तब मैं इसको एक डिब्बे में, एयर टाइट डब्बे में भर के रख लूँगी। जब कोई पैटीज़ वगैरह या कोई टिक्की, बर्गर की टिक्की बनाती हूँ मैं घर पे, तो उसका वीडियो, बर्गर कैसे बनाया था मैंने, उसका वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ है, इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो उसको ये यूज़ में आता है बाइंडिंग करने के लिए। मैं इसकी कोई डिश बना के एक वीडियो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक कर लें, जब ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँगी तो वो आपके पास उसका जो नोटिफिकेशन है पहुंच जाएगा। इस तरह मैंने इसको डब्बे में भर के रख लिया है।
वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट में ज़रूर बताना कि अगर आपने बनाया है घर पे तो किस तरह का बना है। Thank you for watching.